नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज पैंतीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये गवर्नमेंट गवर्नमेंट अधिकारी थे, सरकारी सेवक थे, लेकिन कुछ समय के लिए सस्पेंड हुए पड़े हैं, क्योंकि कुछ संजिशों के आधार पर इनको परेशान किया गया है, तनाव दिया गया है, इनके ऊपर कहीं ना कहीं कार्रवाई कराई गई है जो कि बेबुनियाद है। कोई खास सबूत ना मिलने की वजह से इन पर कोई विशेष कार्रवाई ना होते हुए ये अभी अस्थिरता के साथ है, लेकिन सस्पेंशन के साथ बने हुए हैं। तो ये जानना चाहते हैं कि ये ये जो इनके जीवन पर ये तनाव आया है, ये कितने दिन तक इनको तनाव देगा, चूँकि चार पाँच महीने से ये तनाव झेल रहे हैं, बड़े पद पर थे, और आगे का जीवन कैसा रहेगा, इसके पहले के जीवन अच्छी थी, आगे का जीवन कैसा रहेगा, इस विषय पर इनको जानना है। तो देखिए, जीवन पर कुछ एक आध साल की अगर परेशानी आ जाए तो ये बिल्कुल ये बिल्कुल ये बयां नहीं करती कि आपका पूरा जीवन ही तकलीफ में रहेगा, ये बिल्कुल नहीं दर्शाती। हाँ, और ये भी नहीं दर्शाती कि आपका पूरा जीवन सुखमय रहेगा। लेकिन मैं आपके हाथ के माध्यम से ये ज़रूर समझ पा रहा हूँ कि अभी जो आपके जीवन पर ये तनाव है, ये खराब समय से आप गुजर रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं रहने वाला है, और आपके ऊपर जो कार्रवाई की गई है ये बेबुनियाद साबित होते हुए आप जीवन पर आगे बढ़ेंगे और जीवन पर फिर तेज़ गति से अधिक धन लाभ को प्राप्त करेंगे, अधिक तरक्की, अधिक सफलता को प्राप्त करेंगे। तो उसके क्या स्थितियां परिस्थितियां बनी हुई हैं हाथ पर, उस विषय पर हम विचार कर लें पहले। तो आपके हाथ पर हर वो चिन्ह है जो आपको बहुत अधिक धनवान या धन लाभ कराएगा। तो सबसे पहले ये भाग्य रेखा देख लीजिए कितनी चमत्कारी है। आगे भी भाग्य रेखा बेहतरीन होकर चल रही है, तो भाग्य रेखा में कोई कमी नहीं है। ये वाली भाग्य रेखा भी बहुत शानदार है। यहाँ से अगर मैं देख रहा हूँ तो ये भी एक ज़बरदस्त बहुत बढ़िया सा एक चतुर्भुज है। आगे भी एक और चतुर्भुज जैसी आकृति है, मतलब छत्तीसवें वर्ष की आयु के बाद जीवन पर विशेषतम तरक्की को प्राप्त करेंगे, विशेषतम सफलता को प्राप्त करेंगे। ये चीज़ मुझे आपके हथेली बता रही है, आपके हथेली समझा रही है। बेहतरीन बेहतरीन। आगे अगर मैं देख लूं तो सूर्य पर्वत पर एक फिश जैसी आकृति का निर्माण है जो कि बिल्कुल समान नहीं होता। यहाँ भी देख लीजिए आप, बहुत ज़बरदस्त, ये वाली बहुत ज़बरदस्त सूर्य रेखा कमाल है। यहाँ से भी एक ट्रायंगल है, ये आगे भी एक त्रिभुज जैसी आकृति दिख रही है। ये गजब का धन त्रिभुज, इस प्रकार का धन त्रिभुज जातक को करोड़पति बनाता है, नो डाउट। ये वाली भी धन त्रिभुज जैसी आकृति है जो कि बेहतरीन मनी ट्रायंगल के साथ है। मतलब जीवन पर पैसा आएगा और बहुत ह्यूज अमाउंट में आएगा।
जीवन पर बहुत ह्यूज अमाउंट में पैसा आएगा, इसके चिन्ह बने हुए हैं और एक पार्टिकुलर समय के बाद आप जीवन पर बहुत तरक्की को करेंगे, बहुत तरक्की को करेंगे, तरक्की को प्राप्त करेंगे, इस बात में कोई संदेह नहीं है। जो थोड़ी सी परेशानी और तनाव है वो बहुत कम समय के लिए है, तो बस आप निश्चिंत रहिए, चूंकि आपका भविष्य उज्जवल है, आगे आपको जीवन पर बड़ी तरक्की होनी है, बड़ी सफलता होनी है, ये मैं देख पा रहा हूँ। इसके उपरांत अगर मैं बात कर लूँ तो जीवन रेखा पर कुछ प्रोग्रेस लाइन जातक के जीवन में तरक्की व प्रगति को बताती है। तनाव क्यों आया उस विषय पर भी बात करेंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात इस हाथ पर पता है क्या है? लगभग लगभग सारे ही प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में बहुत ताकतवर स्थिति में है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात इस हाथ पर मुझे यह दिख रहा है कि बहुत ताकतवर स्थिति में आपके सारे ग्रह हैं, जो कि जीवन पर तरक्की को बताते हैं, सफलता को बताते हैं, प्रगति को बताते हैं, धन लाभ को बताते हैं। ये मैं देख पा रहा हूं आपके हथेली के माध्यम से, ये मैं समझ पा रहा हूं आपके हथेली के माध्यम से। तो ये तो बहुत बेहतरीन चीज़ है, ये तो बहुत बेहतरीन चीज़ है, ये आपको धनवान या धन लाभ ज़रूर ज़रूर करवाएगी। तो अब ये तो होगी पॉजिटिव बात। अब हम बात करेंगे नेगेटिव चीज़ पर, जो कि आपको तनाव दे सकता है, परेशान कर सकता है, हताश कर सकता है। तो अब नेगेटिविटी क्या है वो चीज़ आपको समझना बहुत ज़रूरी है। अब जब भी इस प्रकार के सरकमस्टांसेस किसी व्यक्ति के जीवन पर बनते हैं तो राहु रेखा का बड़ा इंपैक्ट होता है, क्योंकि राहु रेखा ही आपको लफड़े करवाता है, राहु रेखा ही कोर्ट कचहरी कार्रवाई की तरफ दर्शाता है, या दूसरा बृहस्पति पर तनाव ली हुई अवस्था। ये दो चीज़ आपको तनाव के तरफ अग्रसर करता है, परेशान करने की तरफ अग्रसर करता है। तो यही दो चीज़ इनके हाथ पर बना है। इसका रेमेडी आपको अभी से करने की आवश्यकता है ताकि आपको थोड़ा कम तनाव इसके रिगार्डिंग देखने को मिले, नहीं तो फिर तनाव भरा रहेगा। और राहु रेखा अगर आप गौर करेंगे तो डेफिनेटली आपके हाथ पर चौंतीस, पैंतीस, पैंतीस, छत्तीस तक तो चौंतीस से छत्तीस, सैंतीस तक तो आपके हथेली पर जरूर बनी हुई है। तो बस इसके लिए कुछ नहीं, रेमेडी करने की आवश्यकता है। आप तनाव से वंचित रहेंगे और जीवन पर तरक्की प्राप्त करने के लिए अग्रसर रहेंगे, समर्पित रहेंगे और आप तरक्की को प्राप्त भी करेंगे। केवल तरक्की प्राप्त करने के अग्रसर ही नहीं रहेंगे, आप तरक्की को प्राप्त भी करेंगे। ये चीज़ भी मैं आपके हथेली के माध्यम से देख पा रहा हूँ, समझ पा रहा हूँ। तो यहाँ पर यह होगी पहली बात। दूसरा चीज़ अगर आप देखेंगे तो थोड़े से लफड़े और थोड़े धोखे तो मिलने थे ना, थोड़े रंजिशें साजिशें आपके खिलाफ तो जीवन पर होनी ही थी, ये चीज़ भी आपके हथेली मुझे बता रही है। तो ये दो वजह से आपके जीवन पर प्रॉब्लम्स है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम्स भी नहीं है। ऐसा भी नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है या बहुत दिन तक है, बिल्कुल नहीं। बस हाँ, इसकी रेमेडी कर लेनी है आपको, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ताकि आप जीवन पर ज़्यादा तनाव को ना झेलें।
ये मैं देख पा रहा हूँ, समझ पा रहा हूँ। अब आगे विचार करते हैं, जीवन रेखा से आगे के लाइफ को समझते हैं। तो ये आपकी माइंड रेखा, ये जीवन रेखा। इंडिपेंडेंट हो गया महज सोलह सत्रह वर्ष की आयु में। महज सोलह सत्रह वर्ष की आयु में ये इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। कुछ प्रोग्रेस लाइन थी, जीवन में तरक्की प्रगति को बताती है। एक बहुत बड़ा ग्रोथ आपके तेईस वर्ष में था, फिर पच्चीस में था, अट्ठाईस में था, मतलब निरंतर ग्रोथ किया है आपने। तीस में था, बत्तीस में था, एक दिक्कत चौंतीस में थी, फिर एक छत्तीस में, ये दो दिक्कतें थी। बाद बाकी एक लगभग सैंतीस में फिर आप बहुत तेज़ गति से आगे बढ़ेंगे। जितने तेज़ गति से आप पीछे आए हैं उतने ज़्यादा तेज़ गति से आप जीवन पर आगे बढ़ेंगे, जीवन पर तरक्की को प्राप्त करेंगे, सफलता को प्राप्त करेंगे डेफिनेटली। फिर एक अड़तीस में तरक्की है, चालीस में हल्की सी राहु रेखा सैंतीस के आसपास भी है। तो जो आप रेमेडी अभी करेंगे वो कर लेना, जब ठीक रहेगा आपके लिए। फिर एक बयालीस वर्ष में है, फिर एक लगभग पैंतालीस में तरक्की है, फिर एक अड़तालीस में है, फिर एक पचास में, उसके बाद भी एक बढ़िया सा ट्रायंगल है, इसके बाद भी जीवन रेखा बहुत ज़बरदस्त। तो लाइफ लाइन में तो कोई कमी ही नहीं है। मंगल रेखा बहुत शानदार है, लग्जूरियस लाइफ के प्रॉपर योग बने हैं, क्या बात है। मनी मैनेजमेंट प्रबल है, वैसे शुक्र तो बहुत गजब का है। शादी के बाद तो बेहतरीन भाग्योदय आपने देखा है। थोड़े बहुत स्ट्रेस है, सामान्य है, बट ये सब भी लाइंस जो है ना, ये जातक को बहुत बहुत हिम्मत प्रदान करती है। शुक्र मंगल प्रबल है तो फिर कंफर्टेबल लाइफ तो रहेगी ही, कंफर्टेबिलिटी में तो प्रॉब्लम्स ही नहीं है। थोड़ी सी घबराहट के योग जरूर बन गए हैं, चूंकि जीवन पर प्रॉब्लम्स आई तो घबराहट तो होगा ना। यवाकृति सपोर्ट चाहिए मिल जाएगा, डिजायर्स के अच्छे लाइन है, महत्वाकांक्षी है, नो डाउट। बेहतरीन थंब है तो व्यक्तित्व भी बहुत शानदार होता है। शानदार व्यक्तित्व में भी कोई कमी नहीं है, गजब का थंब है। समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी, समझदार प्रवृत्ति के हैं। फिंगर पर ये, ये जो इंडिकेशंस मैं दिखा रहा हूँ, ये जो फिंगर पर खड़ी रेखा है, ये इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति दिल के बड़े अच्छे हैं। टेंडकरी अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर आपके मेहनत को बता रही है, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबलता को बता रहा है। जातक की वाक पटुता बड़ी अच्छी होती है। आगे अगर मैं विचार कर लूँ तो ये परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं। हाँ, थोड़ा सा ये लाइंस जो है ना, थोड़ा डिस्ट्रैक्ट जरूर करता है, बट बृहस्पति एक समय के बाद प्रबल है, जो कि पैंतीस वर्ष के बाद है। माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज है, हृदय रेखा पर भावुकता, थोड़ा सा तनाव, ये समान है। विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करते हैं। बैलेंस अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती। और जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा है तो भाग्य का साथ विकास, नो डाउट। ये वाली भाग्य रेखा भी शानदार, एक गजब का स्क्वायर, दो दो स्क्वायर, क्या बात है। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है तो बहुत समझदार है। सूर्य रेखा बड़ी ज़बरदस्त है फिश शाइन के साथ। इस प्रकार का फिश शाइन आपको बहुत धनवान बनाता है, बहुत धन लाभ कराता है। ये भी एक ट्रायंगल, दो दो ट्रायंगल, ये सूर्य रेखा भी बेहतरीन। यहाँ से भी आपकी सूर्य रेखा बहुत कमाल, ये सूर्य रेखा भी आधा दर्जे, ये बुध रेखा आधा दर्जे की, ये बुध रेखा भी बहुत चमत्कारी, गजब का धन त्रिभुज बना है, भाग्य रेखा बहुत बेहतरीन।
बहुत बेहतरीन। ये सब कुछ विदेशी धरती से धन लाभ के योग बने हैं। मतलब जो ही आपके लाइफ में प्रॉब्लम्स है, आपके लाइफ में ये प्रॉब्लम्स बहुत जल्दी खत्म हो जाएगी और आप बहुत जल्दी तरक्की व सफलता को प्राप्त कर लेंगे, नो डाउट। थोड़े तनाव या टेंशन लेने के योग आप जीवन पर कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस बन चुके हैं कि जातक ना चाहते हुए भी तनाव ले, अगर आपने कोई गलती नहीं की हो और आपको उसका सजा मिल जाए तो तनाव तो लाजमी है ना, तनाव तो लाजमी है, ये बहुत सामान्य बात है, बहुत सामान्य बात है। इसके बाद अगर मैं देख लूँ तो बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, सूर्य मरकरी बहुत ही अच्छी स्थिति में है, तो ऐसे व्यक्ति वैल्यू मान सम्मान को प्राप्त करते हैं, जीवन पर तरक्की को प्राप्त करते हैं, अपने दम पर करते हैं प्रगति, ये डेफिनेट है। मंगल पर थोड़े टेंशन के लाइन है तो ये थोड़ा सा कोर्ट कचहरी का लफड़े को इंडिकेट कर देता है, ज़्यादा चिंतित नहीं रहना इसके लिए, चूंकि दोनों मंगल आपका बढ़िया है, दुश्मन कोई खास बिगाड़ नहीं पाएगा आपको कुछ, बस जो थोड़े समय के लिए परेशान कर ले, ज़्यादा समय के लिए आपको तनाव भी नहीं दे पाएगा, चूंकि आपका मंगल बहुत प्रबल है। चंद्रमा आपका बढ़िया है, जब भी जीवन पर धन की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से आ जाती है, धन को लेकर विशेषतम दिक्कत नहीं रहता है, विशेषतम तनाव नहीं रहता। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।